अगर आप एक नया Power Bank लेने जा रहे हैं तो आप 500, 600 या 2000 रुपए का एक Power Bank लेंगे, लेकिन अगर मैं आपसे कहूं कि आप 2000 रुपया खर्च भी करो और आपको सही Power Bank न मिले तो आपको कैसा लगेगा? गाइज अगर आप एक Power Bank लेने जा रहे हो तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही यूजफुल होगा, क्योंकि आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाला हूं एक ऐसे Power Bank के बारे में जो कि है बीस हज़ार एम एच का, लेकिन काम बहुत ही अच्छा करता है, बहुत ही तगड़ा हमें बैकअप देता है। तो गाइज चलिए बात कर रहा हूं मैं एम आई के इस Power Bank के बारे में। चलिए अनबॉक्सिंग करते हैं और देखते हैं कि क्या कुछ खास देखने को मिलता है हमें इस बॉक्स के अंदर। तो गाइस जिस Power Bank के बारे में बात कर रहे हैं वो ये है एम आई का Power Bank. आप लोग देख सकते हैं Xiaomi का लोगो यहाँ पे लगा हुआ है, Mi power bank 3i, इसमें 3i feature को भी शामिल किया गया है। ये जो Power Bank है वो है बीस हज़ार एम एच का। एंड गाइस ये Power Bank 18 वाट फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट करता है, यानी 18 वाट का चार्जर जितनी स्पीड से आपके स्मार्टफोन को चार्ज करेगा सेम उसी स्पीड से ये Power Bank आपके स्मार्टफोन को चार्ज करेगा। एंड और इसी के साथ गाइज इस Power Bank में triple port output, dual input port यानी यूएसबी Type C और यूएसबी केबल दोनों ही सपोर्ट करेंगे इस Power Bank में। एंड गाइस इस Power Bank की मुझे एक खास बात ये लगी कि इस Power Bank में एडवांस 12 लेयर चिप प्रोटेक्शन है। आपने कई बार सुना होगा कि Power Bank कभी काल ब्लास्ट कर सकता है, लेकिन गाइस यहाँ पे एम आई ने आपके प्रोटेक्शन के लिए इस Power Bank में एडवांस 12 लेयर चिप प्रोटेक्शन को यूज़ किया है, जिससे आगे चल के आपको कभी इस Power Bank में ये नहीं सुनाई देगा कि ये Power Bank कभी ब्लास्ट भी करता है। तो काफ़ी अच्छा है। तो गाइस चलिए इस Power Bank को करते हैं ओपन। यहाँ पे आपको Mi power bank 3i बीस हज़ार एम एच का देखने को मिल जाएगा। तो गाइज यहाँ से सिंपली मैं इसे ओपन करता हूँ तो आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे एक स्टिकर लगा हुआ है। यहाँ पे मैं इस स्टिकर को निकाल देता हूँ। स्टिकर को निकालने के बाद मैं इसे बॉक्स को ओपन करता हूँ। बॉक्स को ओपन करने के बाद गाइज यहाँ पे अंदर की तरफ हमें कुछ और देखने को मिल जाता है, एक बॉक्स। इसे मैं साइड में रखता हूँ इस बॉक्स को। एंड बात करते हैं इस बॉक्स के बारे में। तो गाइज यहाँ पे देखते हैं कि हमें क्या देखने को मिलता है। तो ये रहा हमारा Power Bank. इस Power Bank को यहाँ पे साइड में रखते हैं और बात करते हैं कि इसके अंदर हमें क्या कुछ देखने को मिलता है। एंड गाइज इसके अंदर हमें एक केबल देखने को मिल जाता है। देखते हैं कि कौन सा केबल है। तो गाइज इस Power Bank के साथ हमें Type C केबल देखने को मिल जाता है जो कि काफ़ी अच्छा है। एंड इसे रखते हैं साइड में। बात करते हैं अपने Power Bank के बारे में। तो गाइज ये रहा हमारा Power Bank. यहाँ से मैं इसे एक पन्नी में इसे बाहर निकाल लेता हूँ। सो गाइज मैंने ब्लैक कलर में इस Power Bank को मंगाया था अमेज़न से। आप लोग देख सकते हैं काफ़ी अच्छा लुक है इस Power Bank का। बैक साइड में हमें ब्लैक फिनिशिंग देखने को मिल जाता है एंड साइड में हमें एक बटन देखने को मिल जाता है। ये बटन इसलिए दिया गया है, मान लीजिए आप अपने मोबाइल को चार्ज कर रहे हैं और आपका मोबाइल फुल चार्ज हो गया है, अब चाहते हैं कि आप अपने Power Bank को ऑफ कर दे, तो इस बटन को जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो ये आपका Power Bank ऑफ हो जाएगा। एंड गाइस नीचे की तरफ आप लोग देख लीजिए, यहाँ पे बीस हज़ार एम एच की बैटरी का जो मेंशन किया गया है कि इस Power Bank में बीस हज़ार एम एच की बैटरी को यूज़ किया गया है। एंड गाइज ये 18 वाट का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करने वाला एक Power Bank है। फ्रंट में हमें डुअल आउटपुट यहाँ पे देखने को मिल जाता है, मतलब एक साथ हम अपने दो स्मार्टफोन को चार्ज कर सकते हैं।
एंड गाइस बहुत से Power Bank में एक प्रॉब्लम होती है कि उसे चार्ज करने के लिए Type C या यूएसबी केबल का यूज़ करना पड़ता है, लेकिन गाइस इस Power Bank में दोनों ऑप्शन दिए गए हैं। आप चाहें तो Type C से भी चार्ज कर सकते हैं और आप चाहें तो यूएसबी केबल की मदद से भी इसे चार्ज कर सकते हैं। एंड गाइज ये Power Bank एक ऐसा Power Bank है जो कभी हीट नहीं होगा। ये एमआई का दावा है कि उनका Power Bank कभी भी हीट नहीं होता, तो काफ़ी अच्छा Power Bank है। बात करें इसके बैटरी बैकअप के बारे में, अगर आप इसे एक बार फुल चार्ज कर देते हैं तो ये आपके स्मार्टफोन को 4 से 5 बार चार्ज आराम से कर देगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो प्लीज़ यार इस वीडियो को एक लाइक कर देना। और हाँ, अगर आपको ये Power Bank चाहिए, आप इसे खरीदना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दे रहा हूँ। जैसे ही आप वहाँ पे लिंक पे क्लिक करेंगे आप रीडायरेक्ट हो जाएंगे अमेजॉन पे और वहाँ से इस Power Bank को आप बाय कर सकते हैं। तो प्लीज़ यार जाके खरीद सकते हो अगर आपको अगर आप इंटरेस्टेड हो तो। तो गाइज इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर देना। चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर देना। इस वीडियो में इतना ही।